सिधार शुकला ने वो किया जो शायद उन्हें कभी नहीं करना चाहिए था जब आपका कोई साथ नहीं दे रहा था तो खिसारी लाल यादो ने आपके सबसे विप्रीज समय में साथ दिया असीम से लडाई हो या हिमानशी से जगडा कैप्टन स्री के लिए सब में खिसारी लाल यादो सिधार शुकला के साथ खड़े रहे वैसे खिसारी ने कहा वो सही के लिए खड़े रहे लेकिन माइने भी रखता है कि उस तरफ खड़ा रहने वाला व्यक्ति सिधार शुकला जो की एक टीवी स्चार है उन्हें ये पता नहीं है कि भोचपुरी के सुपस्टार से जिसे कि आपको ये बता दे हाँ पर खुद कितनी बार खिसारी लाल यादों ने सिधार शुकला से बात करनी चाही लेकिन सिधार शुकला वो थे जिन्होंने खिसारी को हमेशा इग्नौर किया वैसे लास्ट टाइम देखा जाया तो खिसारी ने उनका इतना साथ दिया कि उसके बाद आपको ये बता दे कि खिसारी लाल यादों के इविक्षन के बाद सिधार शुकला काफी देर तक सोफे पे बैठे रहे और अपने सिर पर हाथ रख कर अपने आपको कोस्ते रहे कि क क्यों उन्होंने खिसारी का नाम लिया क्यों नहीं उन्होंने रश्मी देसाई का नाम लिया वैसे आपको बता दे कि सिधार शुकला नॉमिनेशन राउंड में खिसारी लाल यादों का नाम तो लिया लेकिन कोई जैन्वन रीजन नहीं दिया क्योंकि शायद उनके पास अ कहीं ढाल का काम कर रहे थे भले ही खेसारी ने कभी किसी की चुगली नहीं की गाली नहीं दिया लेकिन सिधार शुकला के विरोध में भी नहीं बोले वैसे हमने पहले भी आपको ये बताया था अगर सिधार शुकला ने खेसारी लाल यादो का नाम नहीं लिया होता तो वोट बराबर के पड़ते और बाद में शायद ये नॉमिनेशन टाय हो जाता क्योंकि उसके बाद जब उन्होंने खेसारी लाल यादो का नाम लिया तब तो उन्हीं पता ही चल गया था कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती की खेसारी के साथ हुए नॉमिनेशन में सिधार्थ शायद पूरी रात सो नहीं पाएंगे गुछपी जिगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नभूले